प्रिय छात्रों नमस्कार। NCERT गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। हम लोग प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन में ही प्रश्न क्रमांक नौ अब सॉल्व करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है, यदि किसी समांतर श्रेणी के प्रथम सात पदों का योग उनचास है और प्रथम सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है तो इसके प्रथम एन पदों का योग ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर योग की बात हो रही है तो सात पदों का योग या सत्रह पदों का योग, तो हमें एन पदों का योग का फॉर्मूला याद ही है, तो हम उसी को देख लेते हैं। एन पदों का योगफल का फॉर्मूला होता है एस एन बराबर एन बटे दो two A plus N minus one into D. तो यहाँ पर सात पदों का योग पूछा गया है, तो जहाँ जहाँ एन लिखा है वहाँ वहाँ पर आपको सात लिख देना है और ये योग दिया गया है उनचास, तो आप एस एन की जगह पर उनचास लिखेंगे। तो इसके पहले हमें जिस तरीके से एग्ज़ाम में करना है तो कुछ भाषा लिखनी होती है, जैसे माना किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए और सार्व अंतर डी होगा, तो ये हमें सबसे पहले लिख लेना है। तो आइए सबसे पहले हम इसी को लिख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा है कि प्रथम पद ए है और सार्वंतर डी है किसी भी समांतर श्रेणी का। अब यहाँ पर प्रश्न में दो बातें दी हुई हैं। पहली बात है सात पदों का योग उनचास है और दूसरी बात है सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है। तो हम दोनों को प्रश्न पढ़ने, चूँकि हम प्रश्न पढ़ रहे हैं फिर ये लिखेंगे, इसलिए आप यहाँ पर सबसे पहले लिखोगे प्रश्नानुसार। और सात पदों का योग उनचास है, तो मैंने आपको बताया है एन पदों का योग होता है एन बटे दो two A plus N minus one into D. तो सात पदों का एन सात बटे दो टू ए सात माइनस वन इंटू डी और एस एन जो है तो एस सेवन दिया गया है उनचास, तो आप यहाँ पर उनचास लिखेंगे और जहाँ जहाँ एन लिखा है वहाँ वहाँ आपको सात लिख देना है। तो ये जो इस तरीके का कुछ बनेगा, आप दोनों का कंपैरिजन कर सकते हैं। यहाँ पर एन है तो सातवां सात पदों का योग उनचास है, इसलिए एस सेवन तो उनचास हो जाएगा, लेकिन सात पदों का योग है इसलिए जहाँ जहाँ एन लिखा है आप देख सकते हैं वहाँ पे हमने सात रखा है। बाकी टू ए ज्यों का त्यों और डी भी ज्यों का त्यों। यहाँ पर एन था तो यहाँ पर हमने सात रखा है, तो बाकी सब ज्यों का त्यों लिख देना है आपको। जहाँ पर एन है केवल वहीं पर आपको सात लिख देना है। तो अब हम प्रश्नानुसार करते हैं इसको सॉल्व।
तो चूंकि हम इसको फर्स्ट शर्त भी बोल सकते हैं, तो फर्स्ट शर्त यानी पहली बात क्या है, सात पदों का योग उनचास है। तो सात पदों का योग कितना होता है, तो ये होता है सात बटे दो टू ए प्लस सात माइनस वन इंटू डी, और ये कितना हो जाएगा उनचास। तो ये है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो अभी सात बटे दो ज्यों का त्यों, अंदर टू ए ये प्लस है तो यहाँ पर भी प्लस लगा देते हैं। फिर सात में माइनस एक है, इसका मतलब सात और एक, सात में से एक घट जाएगा तो छः बचेगा, और ये डी अब सात में लिख देते हैं बराबर उनचास। यहाँ पर ये जो सात है, सात बटे दो, तो दो जो है वो बटे में है और बटे वाली संख्या यहाँ पर पक्षांतर हो जाएगा तो गुणा में पहुँच जाएगी, और ऊपर वाली संख्या यानी गुणा वाली संख्या बटे में पहुँच जाएगी। तो या फिर आप इस तरीके से कह सकते हैं, ये दो ए प्लस छः डी के साथ में ये सात बटे दो जो है ये गुणा में लिखा है, तो ये सात बटे दो बटे में जाएगा, लेकिन यहाँ पर उनचास लिखा है तो उनचास के बटे में ये आ जाएगा सात बटे दो, तो ये पलट जाएगा तो उनचास, सात बटे दो गुणा में आ जाएगा दो बटे सात, इस तरीके से। तो आप जिस तरीके से भी समझ पाएँ। चलिए, तो सात बटे दो का पक्षांतर करना है तो इसको नहीं लिखते हैं, फिर यहाँ से स्टार्ट करते हैं। दो ए प्लस छः डी बराबर उनचास, ये पहले ज्यों का त्यों लिखना है, यहाँ से लेके यहाँ तक ज्यों का त्यों लिखा। फिर सात बटे दो में बटे वाली संख्या गुणा में जाएगी ऊपर और गुणा वाली संख्या बटे में आएगी नीचे। बहुत ही सिंपल है, बटे वाली संख्या गुणा में जाएगी और गुणा वाली संख्या बटे में आएगी। यहाँ से सात और उनचास कैंसिल हो जाएंगे तो सात सदैया उनचास हो जाएगा, तो सात आया। तो अब हम यहाँ से लिख देते हैं टू ए प्लस छः डी बराबर सात सतैया उनचास, यानी सात बार कैंसिल हुआ है तो सात दूनी चौदह है। तो यहाँ पर दो से हम भाग दे सकते हैं क्योंकि यहाँ पर दोनों सभी दो से कैंसिल हो रहे हैं, तो दो एकम दो हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर ए बचेगा, दो तिया छः, यहाँ तीन बार चला जाएगा, दो तिया छः, डी ज्यों का त्यों, और यहाँ पर दो सत्ते चौदह, यहाँ से पूरे समीकरण में दो से भाग दे दिया है। इसको हम समीकरण एक बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो पूरे समीकरण में दो से भाग, देने पर, ये आप लिख सकते हैं। चलिए, ये तो थी शर्त एक और यहाँ से शर्त एक से हमने ये पूरा जमा लिया। अब सेकंड शर्त देख लेते हैं। तो पहले हम हेडिंग डाल देते हैं सेकंड शर्त से। आइए शर्त पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा है सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है। तो n पदों का योग आप जानते हैं n बटे दो two a plus n minus one into d, ये है n पदों का योग। तो सत्रह पदों का योग कितना हो जाएगा? तो आंसर है जहाँ जहाँ पर n लिखा है वहाँ वहाँ पर सत्रह हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर n लिखा है तो यहाँ पर सत्रह लिख दिया, यहाँ पर n लिखा है तो यहाँ पर भी सत्रह लिख दिया, और एस सत्रह आपको क्वेश्चन में दिया है जो कि है सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है। इसका मतलब एस सत्रह आपको दिया गया है दो सौ नवासी। तो सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है, तो आप इसको पहले लिखेंगे और बाद में जाके लिख देंगे दो सौ नवासी। तो आइए इसी तरीके से कर लेते हैं। सेकंड शर्त में लिखा है सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है, तो सत्रह पदों का योग होगा, इससे देख लेते हैं, सत्रह बटे दो two a plus n minus one होता है, लेकिन सत्रह माइनस वन लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर सत्रह पदों का योग हमसे हमें दिया गया है और ये दिया गया है दो सौ नवासी। तो हम यहाँ पर क्वेश्चन से देख लेंगे दो सौ नवासी हमें दिया गया है। तो इस तरीके से आपको लिख लेना है। अब इसको ज्यों का त्यों लिखते हैं सत्रह बटे दो और अंदर का जोड़ना घटाना कर लेते हैं। दो ए, सत्रह में से एक चला जाएगा तो कितना बचा, तो सोलह डी बच जाएगा, ब्रैकेट कर देते हैं बंद, बराबर दो सौ नवासी ज्यों का त्यों। अब यहाँ पर बटे वाली संख्या गुणा में चली जाएगी और गुणा वाली संख्या बटे में चली जाएगी, तो इसका करना है पक्षांतर, पूरे के पूरे सत्रह बटे दो का पक्षांतर करना है, इसलिए इसको आप अब नहीं लिखोगे और यहाँ से स्टार्ट करना है लिखना। टू ए प्लस सोलह डी बराबर दो सौ नवासी, इसको आपको लिख देना है। अब ये जो सत्रह बटे दो है इसको क्या करना है पक्षांतर, तो यहाँ देखिए बटे में कितना है दो, बटे वाली संख्या यहाँ पर पहुँच जाएगी गुणा में, और ये गुणा वाली संख्या यानी जो ऊपर लिखा है वो नीचे आ जाएगा और जो नीचे लिखा है वो ऊपर पहुंच जाएगा। सीधी सी बात है, जो नीचे लिखा है वो ऊपर पहुंच जाएगा, बटे जो ऊपर लिखा था अब वो नीचे आ जाएगा। तो सत्रह ही सत्रह दो सौ नवासी होता है, ये आप गुणा करके भी पता कर सकते हैं। और सत्रह जो है उसका वर्ग होता है दो सौ नवासी। तो आपके पास बचेगा टू ए, इसको ज्यों का त्यों लिखिए, फिर सोलह डी इसको भी ज्यों का त्यों लिखिए, और यहाँ पर सत्रह दूनी चौंतीस आपको गुणा कर देना है तो आपको चौंतीस मिलेगा। इसमें भी दो से भाग चला जाता है, दो एकम दो, एक बार गया प्लस दो अट्ठे सोलह, आठ बार चला गया, फिर सत्रह दूनी चौंतीस यानी सत, दो सत्रम चौंतीस, तो सत्रह बार चला गया। इसको आप समीकरण दो देंगे और यहाँ पर भी आप लिख सकते हो दो से भाग करने पर। चलिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमें समीकरण एक व दो मिल चुका है। ये समीकरण एक है, ये समीकरण दो है। तो दोनों समीकरणों को आप विलोपन विधि से या फिर आप घटा ही देंगे डायरेक्ट से। तो आप देख रहे हैं कि ये वाला ए जो है और ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे घटाने से, तो डी का मान मिलेगा। तो आइए सबसे पहले हम समीकरण एक व दो को साथ साथ लिखते हैं, या फिर ऐसा भी लिख सकते हैं समीकरण एक माइनस दो से। तो चलिए लिख लेते हैं समीकरण एक माइनस दो से। तो अब यहाँ पर हम समीकरण एक लिख लेते हैं पहले, जो कि हमने बनाया था ए प्लस थ्री डी बराबर सात। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले समीकरण एक लिख लेना है और इसको नाम भी दे देना है कि ये समीकरण एक है। और इसके बाद दूसरे नंबर पर जो बनाया था वो था ए प्लस आठ डी बराबर सत्रह, इसको आप समीकरण दो नाम दे देते हैं। अब चूंकि यहाँ पर आपने लिखा है कि माइनस करना है तो आप यहाँ पर हिंदी में भी लिख सकते हैं घटाने पर। तो जब आप घटाएंगे तो सिर्फ घटाने का नियम बहुत ही सिंपल होता है कि जो नीचे वाला समीकरण है केवल उसी के चिन्ह बदलिए, ऊपर वाले के नहीं बदलिए, ये नियम है। तो जो जिसमें भी चिन्ह नहीं लगा है वो पहले तो प्लस का है, ये भी प्लस का है, अब इनको बदलना है। तो घटाने का मुख्य नियम आपको याद रखना है, नीचे वाले समीकरण के सभी पदों के चिन्ह बदल देना है। जैसे ये धन का है तो इसको गोला लगाइए और इसको ऋण का कर दीजिए, ये भी धन का है इसको भी ऋण का करिए, और ये धन का है तो इसको भी ऋण का कर दीजिए और एक लाइन खींचना है। ऊपर वाला धन का है ए और नीचे वाला ऋण का ए है, तो दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे, इसलिए तो हमने ये माइनस वाली प्रोसेस की है ताकि दोनों कैंसिल हो जाएं। अब यहाँ पर आठ डी और प्लस का तीन डी है, लेकिन माइनस का आठ डी है, तो माइनस जो बचेगा, आठ में से तीन घटाइए कितना आया पाँच, तो पाँच डी, तो माइनस का पाँच डी बचेगा। माइनस का इसलिए बचा है क्योंकि माइनस की संख्या बड़ी है, बराबर। सत्रह में से सात चले जाएंगे तो माइनस का दस बच जाएगा। आपको हमेशा बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटानी है, हमेशा याद रखिए, चाहे कितनी भी हो, बड़ी में से छोटी घटती ही है, लेकिन चिन्ह हमेशा बड़ी संख्या का रहता है, या बड़ी बड़ी संख्या जिसमें चिन्ह रहेगा वो बड़ी संख्या का ही रहेगा। जैसे यहाँ पर सत्रह में से आपने सात घटाए तो आपको मिला दस, लेकिन चिन्ह तो माइनस का रहा। क्यों रहा माइनस का? क्योंकि सत्रह बड़ी संख्या थी तो उसका माइनस हम लगाएंगे। चलिए माइनस माइनस आप दोनों तरफ से आप कैंसिल कर दीजिए, तो बचेगा पाँच डी बराबर दस, माइनस तो कैंसिल हो गए। अब डी का मान निकालना है, इसलिए डी के साथ में ये जो पाँच है ये गुणा में है, तो गुणा वाली संख्या बटे में आ जाएगी, तो डी बराबर आपको मिलेगा दस बटे पाँच। बहुत ही सिंपल है। अब आप कैंसिल कर दीजिए तो पाँच दूनी दस, दो बार भाग चला जाएगा, तो डी का मान आपको कितना मिल गया, दो मिला है। अब आपको डी का मान तो मिल गया है और ए का मान आप और निकाल सकते हो कहाँ से, तो आंसर है समीकरण एक में मान रख के, तो डी का मान समीकरण एक में रख दीजिए। तो यहाँ पे हम लिखेंगे डी का मान समीकरण एक में रखने पर। चलिए सबसे पहले मैं आपको देखने के लिए यहाँ पर समीकरण एक लिखूंगा जो कि है ए प्लस तीन डी बराबर सात। तो ए प्लस तीन डी बराबर सात ये हमने लिख लिया। अब डी का जो मान है वो कितना है, दो है, तो हम रख देते हैं। तो ए प्लस तीन और डी की जगह पर आपको ये डी नहीं लिखना है और डी का आप मान रख दीजिए दो बराबर सात। अब गुणा और कर देते हैं तो ए प्लस तीन दूनी छः बराबर सात, आपको गुणा कर देना है। अब चूंकि ए का मान निकालना है इसलिए जो छः है इसका पक्षांतर इस तरफ कर देना है। तो ए बराबर सात पहले से लिखा था, इसको ज्यों का त्यों प्लस का सिक्स इस तरफ आ जाएगा तो माइनस का सिक्स हो जाएगा, तो सात में से छः चले जाएंगे तो आपको मिलेगा एक। ये है ए का मान। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने ए और डी दोनों के मान निकाल लिए हैं। अब क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं। थोड़ा सा इसमें लिखा है एन पदों तक का योग ज्ञात कीजिए। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। यदि क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर इन्होंने हमसे पूछा है एन पदों का योग ज्ञात कीजिए। तो एन पदों का योग ज्ञात करना है तो एन पदों का योग होता है एस एन बराबर एन बटे दो two A plus N minus one into D. यहाँ पर ए और डी के मान हमने ज्ञात कर लिए हैं, यहाँ पर हम रख देते हैं तो हमें एन पदों तक का योग मिल जाएगा। चलिए करते हैं। तो ए और डी के मान मिल चुके थे। अब आगे बढ़ते हैं। एन पदों तक का योगफल पूछा गया है, इसलिए चूँकि यहाँ पर हेडिंग डाल देते हैं, इसलिए एन पदों तक का योगफल।
और इसका फॉर्मूला होता है एस एन बराबर एन बटे दो two a plus n minus one into d, ये फॉर्मूला होता है। अब ए और डी के केवल आपको मान रख देने हैं, तो एन बटे दो टू ए का मान कितना है एक, यहाँ पर एक रख दीजिए, प्लस लगा है तो प्लस एन माइनस वन ज्यों का त्यों, और डी का मान हमने निकाला है ऊपर जो कि दो है, तो यहाँ पर आप दो रख दीजिए। आगे बढ़ते हैं तो एन बटे दो, दो एकम दो प्लस दो एकम दो का एन में गुणा करेंगे तो दो एन हो जाएगा माइनस दो, ये प्लस का और माइनस का दो कैंसिल हो जाएगा, तो आगे आपको मिलेगा एन बटे दो गुणित दो एन, बाकी तो कैंसिल हो गया, यहाँ से दो और दो कैंसिल हो जाएगा तो एन गुणित एन मिलेगा आपको, हम गुणा करेंगे तो एन स्क्वायर हो जाएगा, तो एन पदों तक का योगफल होगा एन स्क्वायर। इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा। Thank you.